अच्छा, ये कभी आपने देखा है कि क्रिकेट के मैदान में सचिन तेंदुलकर उतरते हों तो वो इस हिसाब से शॉट लगाते हों कि सामने दक्षिण अफ्रीका है कि ऑस्ट्रेलिया है कि नामीबिया है कि हॉलैंड है?
को लड़ने की जरूरत नहीं।
उसका काम है अपना खेल खेलना। तो जो भी राजनीति करता है, जो मुखर राजनीति करता है, जो असली राजनीतिज्ञ है, वो एसी कमरे में बैठकर ट्वीट ट्वीट खेलने वाले और पार्ट टाइम पॉलिटिक्स करने वालों को ये समझ में नहीं आएगा।
हकीकत क्या है?
देखिए, जहाँ तक कॉन्फिडेंस का सवाल है तो हमारा कॉन्फिडेंस तो है कि हम कह रहे हैं कि हम 40 की 40 जीत रहे हैं। तेजस्वी प्रसाद संख्या बताने की हिम्मत कर रहे हैं क्या?
नमस्कार, आप News4Nation देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ वंदना। पांचवें चरण के लोकसभा चुनाव को लेकर आज प्रचार प्रसार जो है थम गया है। बता दें कि एक तरफ एनडीए का जो दावा है 40 लोकसभा सीट जीतने का bihar में, तो दूसरे तरफ महागठबंधन भी बहुत मजबूती के साथ जो है इसका नेतृत्व करने में लगा हुआ है। बता दें कि Tejashwi Yadav जिस प्रकार से अभी जनता के बीच अपनी बातों को रख रहे हैं, सत्रह साल बनाम सत्रह महीने का, ऐसे में यह कहना बहुत ही मुश्किल होगा बीजेपी के लिए कि चालीसों सीट हम जीत पाएंगे। हालांकि पांचवें चरण के चुनाव को लेकर बीजेपी यानी एनडीए कितना कॉन्फिडेंस है, कितने सीट जो है बीजेपी के खाते में आने वाली है इस बार, हमारे साथ और भी कई मुद्दे हैं जिस विषय पर बात करने के लिए हैं श्याम सुंदर शरण, हम पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता। क्या लग रहा है पांचवें चरण का चुनाव होना है और आप लोग ने दावा किया है, आप लोगों ने कि चालीस सीट जीत रहे हैं। Tejashwi Yadav ने कहा है कि जो रिजल्ट आएगा चार जून को, इससे पता चल जाएगा कि हकीकत क्या है।
देखिए, जहाँ तक कॉन्फिडेंस का सवाल है तो हमारा कॉन्फिडेंस तो है कि हम कह रहे हैं कि हम 40 की 40 जीत रहे हैं। तेजस्वी प्रसाद संख्या बताने की हिम्मत कर रहे हैं क्या? और तेजस्वी प्रसाद यादव कितने चुनाव में कितनी सीटें जीतेंगे, इसका तो नज़ारा उन्होंने खुद बताया कि पूर्णिया में जाकर के कह रहे हैं कि हमको दो तो दो, नहीं दो तो एनडीए को दे दो, तो वो भी कहीं ना कहीं हार मान चुके हैं। वो बहुत ही मुझे लगता है कि परेशान नौजवान की तरह बिहेव कर रहे हैं। कमर में बेल्ट लग गया घूमते घूमते, देखिए अभी भरी जवानी में उनका कमर लचक गया है। जिस तरह का वातावरण है bihar के अंदर, सत्रह साल बनाम सत्रह महीने की जो बात हो रही है, या तो उनको ये स्वीकार करना चाहिए कि सत्ता की भागीदारी उनके पास भी रही है, और नहीं तो फिर उनको अपने पिताजी से पूछना चाहिए। और जिन सवालों को वो कर रहे हैं उन सवालों में तो उनको पहले अपने पिताजी से और माताजी से वार्ता करनी चाहिए कि bihar में जो बदहाल स्थिति हुई या जो कुछ भी है, बेरोजगारी का जो आलम है या जो जो जिन जिन चीज़ों पर वो बात करते हैं। वैसे तो हम अगर आंकड़े देंगे तो फिर बात उलट जाएगी उनकी, क्योंकि उनके पास आंकड़े हैं नहीं। उनके पास दो मुनीम जी हैं, वो कुछ कुछ बोलते हैं, जो स्क्रिप्ट लिखते हैं उस पर वो भाषण देते हैं और करते कुछ नहीं। जनता से जो आदमी बात नहीं करता, तेजस्वी प्रसाद यादव जब उप मुख्यमंत्री थे तब उन्होंने bihar का एक भी दौरा नहीं किया, अपने विधायकों तक से नहीं मिले, अपने कार्यकर्ताओं तक से नहीं मिले, जिसका खामियाजा उनको भुगतना पड़ा कि उनको प्रत्याशी के लिए दूसरे दलों का दरवाज़ा खटखटाना पड़ा, दूसरे दलों के लोगों को ला करके उनको टिकट देना पड़ा।
आप नज़ारा देख रहे हो कितने राष्ट्रीय जनता दल के लोगों को उन्होंने टिकट दिया, चाहे अपनी बिरादरी के अलावा चाहे जिस भी बिरादरी से उन्होंने टिकट दिया, दूसरे दलों से लाला करके टिकट दिया। तो सारा खेल तो सामने है।
लेकिन आप जिस कॉन्फिडेंस से कह रहे हैं कि हम लोग 40 सीट जो आंकड़ा बता रहे हैं, आपको पता होना चाहिए कि आपके केंद्रीय स्तर के नेता जिस तरह से एड़ी चोटी लगाए हुए हैं, एक किए हुए हैं, bihar पर इन लोगों का फोकस है, मैराथन दौरा पर प्रधानमंत्री एकदम लगातार आपने भी देखा होगा कि एकदम प्रचार पे प्रचार किए जा रहे हैं प्रधानमंत्री, इसकी आवश्यकता क्यों पड़ी? जब आपने कहा कि विपक्ष अगला कमजोर है तो फिर आप लोग तो ऐसे ही चुनाव जीत जाएँगे ना, आप लोगों को लड़ने की जरूरत नहीं है।
अच्छा, ये कभी आपने देखा है कि क्रिकेट के मैदान में सचिन तेंदुलकर उतरते हों तो वो इस हिसाब से शॉट लगाते हों कि सामने दक्षिण अफ्रीका है कि ऑस्ट्रेलिया है कि नामीबिया है कि हॉलैंड है? उसका काम है अपना खेल खेलना। तो जो भी राजनीति करता है, जो मुखर राजनीति करता है, जो असली राजनीतिज्ञ है, वो एसी कमरे में बैठकर ट्वीट ट्वीट खेलने वाले और पार्ट टाइम पॉलिटिक्स करने वालों को ये समझ में नहीं आएगा। राजनीति 24 घंटे की चीज़ है और ये पाँच साल में तमाम राजनीतिक जो बड़े नेता होते हैं उनको एक मौका होता है देश के हर हिस्से में जाने का, लोगों से रूबरू होने का और लोगों की स्थिति हालात समझने का। चूँकि आगे पाँच साल फिर शासन चलाना है, आगे पाँच साल फिर देश चलाना है, तो देश चलाने के पहले अगर आप पूरे देश नहीं घूमेंगे, लोगों के बीच में नहीं जाएंगे, तो फिर आगे के पाँच साल का प्लान आप क्या बनाएंगे? तो ये चीज़ें तो उसी को समझ में आएगी ना जो इन चीज़ों को 24 घंटा कर रहा है। उनको क्या समझ में आएगा जो पापा मम्मी के आंचल से बाहर निकल करके चुनाव लड़ लेंगे और फिर कहीं फाइव स्टार होटल का मजा लेंगे, तो उन लोगों को इस पर क्या समझ में आएगा? जिसके पास नेता जितने हैं वो घूम रहे हैं। राष्ट्रीय जनता दल ने नेता पैदा ही नहीं होने दिया, तो उनको देखिए उधार के एक लड़के को घुमाना पड़ रहा है। एगो नौवीं फेल घूमते थे, अब एगो आठवीं फेल को लाए हैं, बाकी तो उनके पास नेता ही नहीं है। तमाम नेताओं को उन्होंने घर बिठा दिया। आपको हैरानी होगी, मैंने कई मंचों से इस बात को कहा है कि वो लोग क्या कर रहे हैं, किस तरह का गेम कर रहे हैं। वो उनको एमएलसी बनाएंगे, उनको राज्यसभा भेजेंगे, जो या तो माल देगा, नोट देगा, और नहीं तो फिर जो उनके यहाँ खातिरदारी करेगा, जो उनका कपड़ा धोएगा, जो उनका खाना बनाएगा, जो उनका माली रहेगा, जो उनका उस तरह के, ताकि वे मैसेज देते हैं कि आगे अगर तुमको कहीं कुछ पाना है तो हमारे घर की गुलामी करनी पड़ेगी। तो ये तो ये सब खेल जनता जानती है और जनता समझ भी रही है। मैं अगर कुछ नाम गिना दूंगा तो उनके पैरों तले ज़मीन खिसक जाएगी कि कौन है जो उनके संघर्ष के दिनों का साथी रहा, कौन चुनाव लड़ रहा है, बताएं वो नाम जरा हमको।
क्या लगता है?
क्यों उनको उधार का नेता लाना पड़ा, क्यों उनको दूसरे दलों से ला करके चाहे मुस्लिम कैंडिडेट बनाना हो, चाहे कुशवाहा में कैंडिडेट बनाना हो, चाहे भूमिहार में कैंडिडेट बनाना हो, चाहे अदर्स किसी जात में कैंडिडेट बनाना हो, तो दूसरे दलों का दरवाज़ा क्यों खटखटाना पड़ा? ये तेजस्वी प्रसाद जी हमको बता दें कि जिनको उन्होंने कैंडिडेट बनाया, जिनको उन्होंने कैंडिडेट बनाया, कितने दिनों तक उन्होंने राष्ट्रीय जनता दल में काम किया, जरा बताएं, आंकड़ा दे दें।
जातिवाद जातिवाद तो bihar की राजनीति से कभी खत्म नहीं होगी। दूसरी बात कि क्या लग रहा है कि लोकसभा चुनाव के बाद bihar की सत्ता बदलेगी?
bihar का चुनाव तो है नहीं, चुनाव देश का है और देश ने मिजाज बना लिया है नरेंद्र भाई मोदी को तीसरी बार फिर से पुनः प्रधानमंत्री बनाने का।
लेकिन bihar में सरकार पर जो है संकट मंडरा रहा है।
bihar सरकार को कोई संकट नहीं है, किसी की हैसियत नहीं है। चुनाव के बाद जो ये दम्भ भर रहे हैं वो अपने दल को बचा कर दिखा दें। कई लोग तो टूट कर आ चुके हैं, कई जगह पर उनको चैलेंज मिला हुआ अपने ही लोगों से, और आने वाले 24 के चुनाव के बाद राष्ट्रीय जनता दल को ढूंढना पड़ेगा कि उनके विधायक कब कहां से निकल गए, उनको पता भी नहीं चलेगा।
तो आपने सुना कि क्या कुछ कहना था हम हम पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता श्याम सुंदर शरण का। बता दें कि पांचवें चरण के चुनाव को लेकर के जिस प्रकार से एनडीए जो है फुल कॉन्फिडेंस में है, जो परिणाम आएंगे यह तो चार जून के बाद ही पता लगे चल पाएगा। इस खबर बस इतना ही, बने रहिए News4Nation के साथ। धन्यवाद।